अज बनाते हैं चीजी मीनी गार्लिक ब्रेट बहुत ही आसान रेसिपी में आपको बता रही हूँ यह बहुत जल बनकर तयार हो जाती है और इसके इंग्रिटियंस भी बहुत जादा कम हैं तो चली ब्रेट के लिए आटा तयार करते हैं मैंने 200 ml गुन-गुना पानी लिया है पानी को बहुत ज्यादा गरम ना करें पानी गरम होगा तो इस्ट काम नहीं करेंगा पानी में मिला देना है 1.5 तीस्पून ड्राइश्ट एक टीस्पून चीनी और आदा टीस्पून नमक सबी चीजों को मिक्स करें और ढखकर 15 मिनिट के लिए साइट में रख दें दूसरे बॉल में मैं दाल रहे हूं 3 टीस्पून बटर इसे मैंने थोड़ा सा मिल्ट कर लिया है 1.5 तीस्पून डाल दिया है गार्लिक का पेस्ट आप इदर गार्लिक पाउडर का भी इस्तमाल कर सकते हैं साथ में दाल दे फ्रेश कटे हुए धनिया के पते इसको साइट में रखते हैं हम इससे बात में इस्तमाल करेंगे 15 मिनिट हो गये हैं आप आटा गूल लेते हैं तो मैंने दाल दिया है देड़ कप मैदा इसमें मिला देना है 25 एमिल तेल अब इसमें दाल देना है पानी जो हमने पहले इस्ट मिला कर रखा था अब इसी पानी में आटे को गून लेते हैं गुंदा हुआ आटा में एक दूसरे बॉल में दाल देती हूं इसके उपर लगाए थोड़ा सा तेल तकि यह चिपके ना इसको धकर रख देते हैं 30 मिनिट 30 मिट हो गये हैं आट अभी काफी राइस हो गया है तो अभी में इसे मिकाल लेंगे हाथों में थोड़ा सा तेल लगाए और इसके दो हिससे बना लें गार्लिक ब्रेट में इसमें बेक करने वाली हूं तो मैं इसे बटर लगा लेती हूं अब इसमें मैं आटा रखकर फैला दूंगी आप बेकिंग ट्रे में या केक तिन में भी इसे बेक कर सकते हैं आप इसे गैस टोपे भी बना सकते हैं जिस तरह मैंने चॉकलेट ब्राउनी का केक बनाया था आप ने वह वीडियो नहीं देखा है तो चॉकलेट ब्राउनी का लिंक मैंने दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है आप वहां से देख सकते हैं मैंने इसको फैला दिया है अब इसके ओपर कट्स लगा देते हैं कट्स लगाने के बाद इसको ढखकर 15 मिनिट के लिए रेस्ट होने देते हैं 15 मिनिट के बाद इसे बेक करेंगे तो चलिए इसके ओपर लगा लेते हैं बटर और गर्ली का सॉस बटर गर्लिक सॉस लगाने के बाद जितना आपका दिल करें उतना चीज अब इस पर दाल दें यानि चीजी कार्ली ब्रेट के लिए धेसारा चीज दाल दिया तो चलिए इसे बेक कर लेते हैं 10 मिनिट के लिए चीजी कार्ली ब्रेट कितना बढ़िया लग रहा है मुझे चीज को थोड़ा ब्राउन करकर खाना पसन है तो मैंने इसे थोड़ा ब्राउन कर लिया है दूसरी ब्रेट में मैंने इस चीज को प्राउन नहीं किया है दूसरी ब्रेट ही बहुत ज्यादा टेस्टी बने हैं रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेर जरूर करें और कमेंट में मुझे जरूर बताएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और मज़ेदाल से रेसिपी के साथ तिल देन बबाई बाई